Type third. तो यहाँ पे एक डेफिनेशन लिख लो, यदि कोई वाक्य, यानी यदि कोई इंग्लिश का वाक्य प्लीज या काइंडली, यदि कोई इंग्लिश का वाक्य प्लीज या काइंडली से बन रहा हो, से बन रहा हो, तो उसका क्वेश्चन टैग, तो उसका क्वेश्चन टैग <coughs> हम हमेशा will you या वॉन्ट you से बनाते हैं। किससे बनाते हैं हम बच्चों? Will you या वॉन्ट you से बनाते हैं। Will you या फिर वॉन्ट you से बनाते हैं। ये चीज माइंड में याद रखिएगा, that's very important line, ठीक है। ये मैंने अंडरलाइन कर दिया, इसको बॉक्स में भर दिया है। अब आप माइंड में एक चीज सेट कर लीजिए <coughs> कि यदि किसी वाक्य के अंदर, किसी वाक्य में प्लीज काइंडली दे रखा हो तो उसका क्वेश्चन टैग हम किससे बना सकते हैं? Will you से बना लो या फिर वॉन्ट you से बना लो। बनेगा दो से, will you से भी बन सकता है और ये वॉन्ट you से भी बन सकता है, दोनों में से किसी से बना सकते हैं। दोनों ही क्वेश्चन टैग बनाते समय ठीक होंगे, या will you बना लो या फिर वॉन्ट you बना लो। ये जो है ये will you का ये वॉन्ट ही है, नेगेटिव पार्ट बना हुआ है, तो ये ऐसे बन सकता है, ठीक है। इनमें से आप दोनों में से किसी से बना सकते हैं। तो यहाँ पर चलिए स्टार्ट करते हैं। मान लीजिए कि क्वेश्चन नंबर 11 है और यहाँ पे लिख दे कि प्लीज प्लीज हेल्प मी, मेरी मदद कीजिए, कृपया मेरी मदद कीजिए, करोगे ना। अब यहाँ पे ऑप्शन दे दे पहला। <coughs> एक चीज मैं बता दूं कि जब ऑप्शन देगा वो एग्जामिनर, जब ऑप्शन देगा, अगर will you वाला ऑप्शन देगा तो फिर ये वाला ऑप्शन वॉन्ट you वाला ऑप्शन नहीं देगा, क्योंकि ये दोनों फिर सही हो जाएंगे। अगर वो वॉन्ट you वाला ऑप्शन दे रहा है तो फिर वो will you वाला ऑप्शन नहीं देगा आपको। तो पहला ऑप्शन देखिए जरा, ऐसे लिख देगा can you, B option में आपको दे दे Should you, should you हो गया, और सी ऑप्शन में आपको दे दे यहाँ पे will you, और इस वाले ऑप्शन में दे दे यहाँ पे could you. तो चलिए बताइए आप यहाँ पर कि प्लीज का क्वेश्चन टैग किससे बनेगा, बताओ एवरीबॉडी। <coughs> या सो वेरी सिंपल now कि यदि कोई वाक्य प्लीज काइंडली से बन रहा हो तो देखिए ये वाला वाक्य किससे बन रहा है, ये वाला वाक्य किससे बन रहा है बच्चों, ये वाला वाक्य जो बन रहा है किससे बन रहा है, प्लीज से बन रहा है। तो प्लीज से बन रहा है तो उसका क्वेश्चन टैग हम किससे बनाते हैं, या तो हम will you से बना लें या फिर हम वांट you से बना लें। तो आप वेरी सिंपल यहाँ प्लीज दे रखा है तो हमें क्या ढूंढना है, will you ढूंढो या फिर वांट you ढूंढो। तो ये वाला रॉन्ग, ये वाला रॉन्ग, ये वाला wrong, the right answer will you. ऐसे ही आपके एग्जाम में क्वेश्चन आएगा और बढ़ा बढ़ मारिए आप answer. Okay, so remember this, please kindly, तो उसका क्वेश्चन किससे बनेगा, will you से बन सकता है या फिर वांट you से बन सकता है। तो will you वाला ऑप्शन आ गया, आंसर मार दीजिए। ये दोनों ऑप्शन एक एग्जाम के अंदर नहीं देगा क्योंकि दोनों ही करेक्ट हैं, इसलिए इनमें से एक ऑप्शन दिया, जैसे यहाँ दिया will you. I hope समझ में आ रहा होगा। <coughs> चलिए एक एग्जाम्पल और लेते हैं। <coughs> ऐसा पूछ लेगा आपसे, वीडियो को रोक के आप प्लीज नोट डाउन कर लीजिएगा इन एग्जाम्पलों को। हमारा चल रहा है क्वेश्चन टैग का थर्ड टाइप। चलिए एक और एग्जाम्पल देखते हैं। सपोज कीजिए क्वेश्चन नंबर 6 और आपको यहाँ पे लिख दे, इस बार हम काइंडली ले लेते हैं, काइंडली काइंडली वेट आउटसाइड, कृपया बाहर इंतजार कीजिए। काइंडली वेट आउटसाइड, कृपया बाहर की तरफ इंतजार कीजिए, ऐसे दे दे ऑप्शन में। मान लीजिए अब यहाँ पे A option, that is a B option, और एक में दे दे आपको यहाँ पे कांट you और ये क्वेश्चन मार्क का साइन सी ऑप्शन, और ये दे दिया यहाँ पे नो एरर। ऐसा भी पूछ सकता है आपसे, ये मत सोचिएगा कि वो फिल इन the blanks ही पूछेगा, ऐसा भी एग्जाम में पूछा जाता है। <clears throat> तो बताइए, kindly wait outside can't you, कृपया बाहर इंतजार कीजिए। तो आप मुझे बताओ यहाँ पे क्या आ रहा है, काइंडली आ रहा है। जब काइंडली आ रहा है तो क्या इसका क्वेश्चन टैग कांट you से बनेगा, कांट you से बनेगा? नहीं बनेगा, क्योंकि जब सेंटेंस में काइंडली प्लीज आएगा तो उसका क्वेश्चन टैग will you या वांट you से बनता है। तो सी ऑप्शन is wrong. यहां पर या तो will you आए तो ठीक हो जाएगा, या फिर यहां पर वांट you आए तो ठीक हो जाएगा। आई बस, क्योंकि प्लीज काइंडली का क्वेश्चन टैग हम will you want you दोनों में से किसी भी एक से बना सकते हैं, ठीक है, इसकी कोई कंडीशंस नहीं है। I hope समझ में आ रहा होगा। चलिए देखते हैं एक और एग्जांपल, मैं इसको इरेज कर रहा हूं, आप इसको नोट डाउन कर लीजिएगा। <coughs> <coughs> चलिए let's see another example. अब मान लीजिए क्वेश्चन आपको, मान लीजिए क्वेश्चन नंबर थर्ड बना दिया मैंने ऐसी, और यहाँ पे क्वेश्चन ऐसे दे दे कि ऐसे भी दे दे आपको इस तरीके से, और जरूरी नहीं कि प्लीज काइंडली शुरू में आए, लास्ट में भी आ सकते हैं। जैसे आज ऐसे दे दे, ओपन the door please, ये ऐसे भी दे सकता है बेटा, ओपन the door please. अब यहाँ पे पूछे कि बताइए इसका क्वेश्चन कैसे बनेगा, ओपन the door please, देखो प्लीज आ गया यहाँ पे। तो ये माइंड में मत रखना कि प्लीज काइंडली शुरू में ही आए, ये ऐसे भी आ सकता है, लेकिन आ रहा है ना प्लीज, बस। तो आप समझ जाओ इसका क्वेश्चन टेस्ट कैसे बनना है। पहला option can you, B option में दे दिया आपको शुडंट you, और सी ऑप्शन में दे दिया आपको वॉन्ट you, और डी ऑप्शन में दे दिया आपको <coughs> ऐसे दे दिया आपको may you may not you, ऐसे। अब मुझे बताओ तो इनमें से, इन चारों में से इसका क्वेश्चन टैग कौन बनाएगा? तो यस, सेंटेंस में प्लीज दे रखा है, प्लीज is given there, ठीक है, दिया हुआ है यहाँ पे, यानी प्लीज वाज गिवन there. यहाँ जब दे रखा है तो आप समझिए कि इसका क्वेश्चन टैग किससे बनेगा। तो इसका क्वेश्चन किससे बनेगा? वॉन्ट you से। This portion is right, this is wrong, this is wrong, this is wrong. तो यहाँ पे हमारा ये सी वाला ऑप्शन राइट है, सी पे टिक लगाई गया, लगाना, और आपका एक नंबर डन हो जाएगा। तो दोबारा समझिए, यदि कोई वाक्य प्लीज काइंडली से बन रहा हो तो उसका question tag will you want you से बनेगा। प्लीज काइंडली सेंटेंस के शुरू में आया आ सकता है और सेंटेंस के इधर लास्ट में भी आएगा, तो भी वो will you want you से ही क्वेश्चन टैग बनेगा। इसको मैं रेस कर रहा हूँ, चलिए हम आगे बढ़ते हैं फिर। अब मैं इसका भी एक छोटा सा एक जुगाड़ सेट कर देता हूँ आपके लिए, ऐसे याद कर लो, माइंड में सेट कर लो, प्लीज या काइंडली ऐसे दे रखा हो तो इनका क्वेश्चन टैग किससे बनेगा? या तो will you से बनेगा या फिर वॉन्ट you. इसको वॉन्ट पढ़ते हैं हम इंग्लिश में, वॉन्ट you, और ये मैंने बॉक्स में बंद कर दिया, जैसे मैंने पहला वाला जुगाड़ बनाया था ये वाला। तो ऐसे माइंड में देख के आपको सेट हो जाएगा। प्लीज काइंडली का क्वेश्चन टैग will you या वॉन्ट you से बनता है, will you या वॉन्ट you से बनता है। और यहाँ मैं निशान भी लगा दे रहा हूँ, that is ऐसे। तो ये वाला चीज़ आप अपने नोटबुक में जब आप नोट्स बना रहे हैं तो आप ऐसे करके जुगाड़ बना लें कि काइंडली प्लीज़ का will you या वॉन्ट you से बनता है। तो जैसे ही आपका एग्जाम होगा, आप जैसे उस पर नजर डालेंगे माइंड सेट हो जाएगा, प्लीज़ काइंडली वाले का question tag will you या वॉन्ट you से बनता है। डन।